बिहार के बेगु सराय से चुनाव लड़ रहे कनया कुमार जो इन दिनों काफी ही खबरों का कारण बने हुए हैं जी हां क्योंकि कनया कुमार जो है बीज़ेपी के नेता गिरराद सिंग को यहां पर टकर देते हुए देखे जा रहे हैं और यह कहना भी गलत नहीं होगा कि बेगु सराय की जो जग्ता है वो यहां पर कनया कुमार के सपोर्ट में देखी जा रही है और ऐसे में चुनाव से पहले एक ऐसी बड़ी खबर सामने आ रही है जो यकीननundert ही कन्हया कुमार के चुहाने वालों के लिए एक जटका साबित हो सकती है आपको बता दे कि कन्हया कुमार को चुनाव से पहले ही 65 लाक रोपय की धन राशी उन्होंने जमा कर ली है अवर डेमोक्रेसी के सयोजक ने बताया है कि 24 अप्रेल तक पब्लिक फंडिंग के जर्य आतीश को करीब 47 लाक रुपीज जो हैं उन्होंने जमा किये तो वही कनहिया कुमार को 65 लाक रुपे की फंडिंग अब तक मिल चुकी है वाके ही यह कहना भी गलत नहीं होगा कि यहाँ से 70 लाक रुपे टक कि चुनाव की जो फंडिंग की बात चल रही है कि 70 लाक रुपे तक घुच किया जाएगा चुनाव के दौरां और 65 लाक रुपे तक कनहिया कुमार को पब्लिक की फंडिंग मिली है और ऐसमें वाके ही है कहना और देखना भी दल्चस्प next time news झाँ झाँ है झाँ है